हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी यहाँ पे एबीबी ग्रुप की तरफ से बम्पर भर्ती का ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी किया है और ये नोटिफिकेशन बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए रहने वाला है। तो किसी भी टाइप का कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा और एक परमानेंट Job आपको देखने को मिलेगी जिसमें बढ़िया सैलरी मिलेगा और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं आप एलिजिबल है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कि कौन-कौन सा पोजीशन आपको देखने को मिलेगा और आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन उस पोजीशन के अकॉर्डिंग क्या रहेगा वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे दो टाइप के पोजीशन के लिए वैकेंसी निकाली है। पहला जो पोजीशन रहेगा यहाँ पे डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का, डीईटी का पोजीशन आपको देखने को मिलेगा। अब ट्रेनिंग का पोजीशन है तो फ्रेशर यहाँ पे डेफिनेटली एलिजिबल रहेंगे और डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग है तो यहाँ पे कौन अप्लाई कर सकता है, जिन्होंने तीन साल का डिप्लोमा कर रखा है वो सारे कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। दूसरा पोजीशन आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे, वो आपका रहेगा सेल्स ट्रेनिंग का पोजीशन आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर क्या मांगा है, बी बी टेक मांगा है। अगर आपने बी बी टेक कर रखा है तो ही आप एलिजिबल है। अगर आपने बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कर रखा है या फिर बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी कर रखा है, चार साल का डिग्री कर रखा है, इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे B A B com B S C वाले यहाँ पे एलिजिबल नहीं रहेंगे। ओनली बी बी टेक और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट के लिए वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। सैलरी आपका बढ़िया रहेगा। देखिए डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का जो सैलरी रहता है वो स्टार्टिंग सैलरी 4.5 एल पी के अप्रॉक्स आपको देखने को मिलता है। लगभग साढ़े चार लाख रुपए पर एनुअल सी टी सी आपको देखने को मिलता है। अकोमोडेशन और सारी फैसिलिटी कंपनी के द्वारा आपको प्रोवाइड की जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे जो सेल्स ट्रेनिंग का पोजीशन है जिसके अंदर बी बी टेक वाले एलिजिबल है, उसका जो सी टी सी रहता है वो आपका साढ़े छः लाख रुपए के अप्रॉक्स आपको देखने को मिल जाता है। बाकी डिपेंड करता है कि आपका असेसमेंट कैसा जाता है, कैसा इंटरव्यू आप परफॉर्म करते हैं, आपका रिज्यूम कैसा है, ये सारी चीज़ें उस पर डिपेंड करने वाली है। तो चलिए बात की जाए कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। 900 प्लस आपको लाइक करवाने हैं। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके बताना कि आपकी ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो या फिर एक्सपीरियंस होल्डर हो, ताकि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर वही अपडेट प्रोवाइड करवा दूंगा। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दोनों जगह एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है कनेक्ट विथ मी का। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने डायरेक्टली टैब ओपन हो जाएगा और आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस पर क्लिक करके आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और डायरेक्टली बात कर सकते हैं। वहीं यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम कर रहे हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है, उस प्रोसेस के बारे में तरीके को ध्यानपूर्वक समझ लीजिएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ पे गूगल पे सर्च करना है एबीबी और यहाँ पे आपको साइड में सर्च का बटन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसा आप सर्च करेंगे यहाँ पे ऑफिशियली वेबसाइट ओपन होगी, स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि आपके सामने डायरेक्टली इनके कैरियर वाले पेज का ऑप्शन दिख जाएगा, jobs and career opportunity at ABB group, ठीक है। तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे चले जाना है। वैसे ये लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे रखा है, तो आपको टेंशन नहीं लेनी, फिर भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने डायरेक्टली एबीबी ग्रुप की ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे ये ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो चुकी है और यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पे आपको फिल्टर का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि आप कौन सी पोजीशन फाइंड कर रहे हैं। जैसे कि मैंने डिस्कस किया था कि हम डिस्कस करेंगे इस वैकेंसी के अंदर ट्रेनिंग की पोजीशन, और ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है। तो यहाँ पे आपको लिखना है ट्रेनी, ठीक है। वैसे मैंने लिख रखा है, फिल्टर लगा रखा है, तो आपको ये भी टेंशन नहीं लेनी। जो बच्चे डायरेक्टली यहाँ पे आते हैं, मतलब कि ऑफिशियली वेबसाइट पे गूगल सर्च करके, तो उनको तो लिखना ही पड़ेगा। यहाँ पे आपको ट्रेनी लिखना पड़ेगा। अब ट्रेनी लिखने के बाद यहाँ पे आपको सर्च का बटन है, तो इस पर क्लिक करना पड़ेगा ताकि ट्रेनी की जो जो पोजीशन है वो आपको सारी यहाँ पे दिखे। तो यहाँ पे आप सर्च वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपको रिजल्ट शो होंगे वो आपका सत्रह रिजल्ट लगभग यहाँ पे सेवनटीन रिजल्ट आपको शो होने वाले हैं, ठीक है। और ये सारी वैकेंसी है, जैसे कि यहाँ पे डिस्कवरी ट्रेनिंग का पोजीशन है, इसका भी कोई क्वालिफिकेशन है, लेकिन हम बात करेंगे उन पोजीशन के बारे में जो कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट से रिलेटेड निकाली गई है। पहला पोजीशन रहेगा यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डिप्लोमा ट्रेनिंग का। अब ये जो डिप्लोमा ट्रेनिंग का पोजीशन है वो आपका यहाँ पे जिन कैंडिडेट ने डिप्लोमा कर रखा है वो यहाँ पे एलिजिबल है। इसमें आपका जॉब लोकेशन रहेगा बैंगलोर कर्नाटका का, फुल टाइम परमानेंट जॉब है, रेगुलर परमानेंट जॉब आपको देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है। नेक्स्ट वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी एग्जीक्यूटिव डिप्लोमा ट्रेनिंग, इसके लिए भी आप अप्लाई कर देना क्योंकि यहाँ पे जॉब लोकेशन जॉब का रहेगा वडोदरा गुजरात का रहेगा। इसमें भी डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ट्रेनिंग का पोजीशन है, मतलब कि फ्रेशर इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये भी आपका फुल टाइम जॉब है, एक रेगुलर परमानेंट जॉब है। अप्लाई करने का तरीका मैं आपको बताऊंगा, टेंशन आपको नहीं लेनी। उसके बाद आता है क्वालिटी कंट्रोल टेस्टिंग ट्रेनिंग, इसके अंदर अगर आप एलिजिबल है तो अप्लाई कर देना क्योंकि वैकेंसी आउट ऑफ इंडिया के लिए, जिसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। अब आता है हमारे इंडिया की वैकेंसी जो कि यहाँ पे रहेगी, ये आपका सेल्स ट्रेनिंग का पोजीशन है। इसमें पांच लोकेशन है, अलग अलग टाइप की पांच लोकेशन रहेगी जो कि हम डिस्कस कर लेंगे। ये जो वैकेंसी निकाली गई है सेल्स ट्रेनिंग का, इसके अंदर बी बी टेक मांगा है, तो अगर आपने यहाँ पे बी कर रखा है या फिर बी टेक कर रखा है चार साल का, तो ही आप एलिजिबल है। डिप्लोमा यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, डिप्लोमा अप्लाई कर सकते हैं डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग के पोजीशन के लिए या फिर एग्जीक्यूटिव डिप्लोमा ट्रेनिंग के पोजीशन के लिए। यहाँ पे बी बी टेक वाले एलिजिबल है। एक full time permanent regular job आपको देखने को मिलेगा।
तो हम इन वैकेंसी को पहले डिस्कस कर लेते हैं। तो पहली वैकेंसी जो आ रखी है वो आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे आपका रहेगा, मैं आपको बता देता हूँ डायरेक्टली पहली वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग का। तो आपको यहाँ पे देख पा रहे हैं ये आपकी पहली वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है। कंपनी के बारे में पूरा डिटेल से बता रखा है, ऑटोमेशन की कंपनी आपको देखने को मिलेगी। आप इसको अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। आपको स्क्रॉल डाउन करना है, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहेगी वो भी यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन कर रखा है। तो आप इसको पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। पढ़ने के बाद ही अप्लाई करिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे मेरे भाई कि आपका बैकग्राउंड क्या होना चाहिए। अब बहुत सारे बच्चे ये कहते रहते हैं कि सर 2024 में पास आउट होने वाले हैं, क्या मैं एलिजिबल है कि नहीं है। देखिए इन्होंने क्लियरली मेंशन कर रखा है, डिप्लोमा अगर आपने इलेक्ट्रिकल में कर रखा है या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में कर रखा है, आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, इसको अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिकल वालों के लिए भी वैकेंसी है, टेंशन आपको नहीं लेनी। 2024 में अगर आप पास आउट मतलब कि होने वाले हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। फ्रेशर यहाँ पे होना जरूरी है, एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स आपका यहाँ पे होना चाहिए। बाकी अबाउट अस के बारे में पूरा डिटेल से बता रखा है, जॉब यहाँ पे आईडी सब कुछ यहाँ पे दे रखा है। और यहाँ पे आपका जो रहेगा जॉब लोकेशन वो क्लियरली इन्होंने मेंशन कर रखा है। Apply Now का बटन है, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। एक और वैकेंसी है डिप्लोमा के लिए जो कि मैं आपको बता देता हूँ, इसके अंदर भी यहाँ पे कुछ ब्रांच एलिजिबल रहेगी। जैसे कि ये आपका जो रहेगा ये आपका एग्जीक्यूटिव डिप्लोमा ट्रेनिंग का पोजीशन है, तो अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हैं तो इसमें भी आप अप्लाई कर दीजिएगा। ये भी आपकी एक बहुत बढ़िया पोजीशन आपको देखने को मिल जाती है, जिसको हम देख लेते हैं एग्जीक्यूटिव डिप्लोमा ट्रेनिंग का। तो यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। इसमें देख पा रहे हैं कि यहाँ पे अलग-अलग टाइप की पोजीशन आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं इसके अंदर डिप्लोमा कैंडिडेट एलिजिबल है, लेकिन यहाँ पे सबसे बढ़िया बात यह है कि अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल में तो आप इसके लिए एलिजिबल है। इसमें इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। इससे पहले जो डिप्लोमा ट्रेनिंग था उसमें इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले थे, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। दसवीं पास है, एलिजिबल रहेंगे। दसवीं के बाद डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप एलिजिबल है, और अगर आपने लेटरल एंट्री से कर रखा है डिप्लोमा बारहवीं के बाद तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि आपके साठ परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए, बैकलॉग आपका यहाँ पे नहीं होना चाहिए। बाकी बा-, सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई है, पढ़ सकते हैं। जॉब आईडी मेंशन कर रखा है, Apply Now का बटन यहाँ पे नीचे प्रोवाइड करवा रखा है, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर दीजिएगा। ये रही वैकेंसी यहाँ पे डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए। अब बात आती है कि बी बीटेक की जो वैकेंसी है उसको देख लेते हैं। अब बी बीटेक की वैकेंसी मैंने आपको बताया था कि सेल्स ट्रेनिंग का पोजीशन है। बेसिकली यहाँ पे भी फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, पूरा कंपनी का ब्यौरा दे रखा है, पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे मेंशन की गई है कि आपका completing product technical and sales technique आपको बढ़िया तरीके से आनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे बैकग्राउंड मेंशन कर रखा है कि आपका बैकग्राउंड अगर इलेक्ट्रिकल का है या फिर मैकेनिकल का है वही कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल में बी बी टेक कर रखा है, डिग्री कर रखा है, वो कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल है। कंप्यूटर स्किल आपका बढ़िया होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपकी पर्सनैलिटी बढ़िया होनी चाहिए, इंग्लिश आपको थोड़ा बहुत आना चाहिए। बाकी यहाँ पे फ्रिक्वेंटली ट्रैवल आप करने चाहिए, मतलब कि आपको ट्रैवल यहाँ पे करना पड़ेगा क्योंकि ये सेल्स की Job है तो अलग अलग लोकेशन में आपको ट्रैवल करना पड़ेगा। बेनिफिट्स क्या क्या प्रोवाइड करवाएगी कंपनी, लाइफ इंश्योरेंस देगी, उसके बाद यहाँ पे डिसेबिलिटी इंश्योरेंस आपको प्रोवाइड करवाएगी, एक्सीडेंट इंश्योरेंस आपको प्रोवाइड करवाएगी, सिक पे आपको देगी, मील अलाउंस आपको मिलेगा, मतलब कि यहाँ पे आपको मील भी मिलेगा और भी बहुत सारी फैसिलिटी ये सब कुछ आपको मिलने वाली है। काफ़ी तरह के इंश्योरेंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। एंड यहाँ पे अबाउट कंपनी के बारे में डिटेल में मेंशन कर रखा है और एक फुल टाइम Job आपको देखने को मिल जाता है। Apply Now का बटन यहाँ पे दिया है तो इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बाकी मैं आपको बता देता हूँ कि अप्लाई कैसे करना है। हम जान लेते हैं यहाँ पे डिप्लोमा की पोजीशन को अप्लाई कैसे करना है। जैसे आप डिप्लोमा की पोजीशन को अप्लाई करेंगे वैसे आप बी बी टेक की पोजीशन को अप्लाई कर पाएंगे। तो आपको सिंपली क्या करना है, Apply Now वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका आ जाएगा अप्लाई का, यहाँ पे पूरा ऑप्शन आ जाएगा कि हम अप्लाई कर रहे हैं अभी सेल्स ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए। और इसमें आपके डॉक्यूमेंट के बारे में बता रखा है कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करना है डॉक की फॉर्मेट में या फिर डॉक्स की फॉर्मेट में, पीडीएफ की फॉर्मेट में, टेक्स्ट फाइल की फॉर्मेट में। अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट है वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। मैक्सिमम एक एमबी से कम का होना चाहिए, ठीक है। एक एमबी मैक्सिमम हो सकता है आपके जो भी डॉक्यूमेंट है, जो आप मतलब कि आपका रिज्यूम है या फिर आपका CV है, वो एक एमबी हो सकता है या एक एमबी से कम का होना चाहिए। एक एमबी से ज़्यादा का होगा तो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा, तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आता है यहाँ पे कि रिज्यूम या फिर CV, जो भी आपके डॉक्यूमेंट है, मतलब कि रिज्यूम या CV, वो आपका यहाँ पे document submitted in English, English में ही आपको अपलोड करना है, जो कि नॉर्मली रहता है। अब यहाँ पे आता है कि आपको सबसे पहले तो अपलोड करना पड़ेगा, तो अपलोड रिज्यूम का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके सबसे पहले तो आप अपने रिज्यूम को अपलोड कर देना, जो कि आपका डॉक, डॉक्स या फिर पीडीएफ की फॉर्मेट में या फिर टेक्स्ट फाइल की फॉर्मेट में हो सकता है। उसको अपलोड कर देना है, जिसका साइज एक एमबी से कम का होगा। इसमें आराम से अपलोड हो जाएगा। फिर I agree वाले बटन पे क्लिक कर देना है, नीचे आना और यहाँ पे आपको प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन देनी है कि आपका नाम क्या है, ये सारी चीज़ें, जैसे कि first name, last name, email address, mobile phone number, या फिर आपकी कंट्री क्या है, सिटी कौन सी है। उसके बाद नीचे आना है और यहाँ पे आपको अपने एजुकेशन को ऐड कर देना है। वर्क एक्सपीरियंस है तो ऐड कर दीजिएगा, क्योंकि ये ट्रेनिंग का पोजीशन है तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं, क्योंकि साइड में कोई स्टार मार्क यहाँ पे नहीं दे रखा है। एजुकेशन के आगे यहाँ पे दे, नहीं दे रखा, लेकिन आपको एजुकेशन को ऐड करना पड़ेगा। वैसे आप अपने CV को, रिज्यूम को अपलोड कर रहे हैं तो उसमें डायरेक्टली मैंशन होगा, तो यहाँ पे आपको एजुकेशन को तो डाल देना है, लेकिन अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, कोई अप्रेंटिसशिप कर रखा है, इंटर्नशिप कर रखा है, तो यहाँ पे डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं जिन्होंने इंटर्नशिप नहीं कर रखा।
अब बात आती है यहाँ पे कि आपके पास कौन-कौन सी स्किल है, तो आप अपनी स्किल को यहाँ पे हाईलाइट करिएगा। टॉप 5 स्किल आपको यहाँ पे अच्छे से मेंशन करनी है, इंग्लिश में आपको लिखना पड़ेगा। कौन-कौन सी लैंग्वेज आपको आती है तो उसके बारे में देख सकते हैं, जैसे कि इंग्लिश, हिंदी और आपकी जो लोकल लैंग्वेज है उसके बारे में देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट का बटन है, नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करके आगे आप अपने फॉर्म को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये तो तरीका रहा कि आपको यहाँ पे फॉर्म को सबमिट कैसे करना है। अगर इससे रिलेटेड कोई डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आराम से पूछ सकते हैं, मैं सभी लोगों के रिप्लाई जरूर करता हूँ। तो आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है। कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब आप सर्च कर रहे हैं। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।